मैं doctor Baleshwar Prasad Lok Smart News channel से तरोताजा ब्रेकिंग न्यूज के साथ आइए देखिए ब्रेकिंग न्यूज।
डेंगू का स्ट्रेन टू हुआ खतरनाक, बिना प्लेटलेट घटे मरीज की बिगड़ रही हालत। ये है इसके लक्षण। राज्य में डेंगू गत वर्षों की तुलना में कई मायने में अलग है। यहाँ पहली बार एक साथ डेंगू वायरस के चारों strain DEN one, strain DEN two, DEN three व डेन फोर की पुष्टि हुई है। एक रोगी में दो दो स्ट्रेन एक साथ मिले हैं। राज्य के मुख्य सर्विलांस पदाधिकारी डॉक्टर रंजीत कुमार बता चुके हैं कि गत वर्ष की तुलना में इस बार डेंगू दोगुना अधिक संक्रामक है। राज्य में डेंगू गत वर्षों की तुलना में कई मायने में अलग है। यहाँ पहली बार एक साथ डेंगू वायरस के चारों strain DEN one, DEN two व डेन फोर की पुष्टि हुई है। एक रोगी में दो दो स्ट्रेन एक साथ मिले हैं। राज्य के मुख्य सर्विलांस पदाधिकारी डॉक्टर रणजीत कुमार बता चुके हैं कि गत वर्ष की तुलना में इस बार डेंगू दुगना अधिक संक्रामक है। अब तक प्रदेश में करीब 8100 और पटना में सर्वाधिक 2728 मरीज मिल चुके हैं। पटना में पाँच समेत प्रदेश में 25 से अधिक लोगों की मौत भी हो चुकी है। इनमें से अधिकतर मरीज सांस लेने में परेशानी, लिवर छाती में पानी भरने, बीपी कम होने, पेट आंख में तेज दर्द व उल्टी की शिकायत लेकर अस्पताल पहुँचे थे। भर्ती होने वाले रोगियों में से सिर्फ पाँच प्रतिशत को ही प्लेटलेट्स चढ़ाने की जरूरत पड़ रही है। गत सात दिनों से लगातार केवल राजधानी के अस्पतालों में 300 से अधिक मरीज भर्ती हैं, लेकिन ब्लड बैंकों में प्लेटलेट्स के लिए मारामारी की स्थिति नहीं बनी है। भारतीय चिकित्सा शोध संस्थान की शाखा Rajendra memorial research institute of medical sciences IMRI के निदेशक डॉक्टर कृष्णा पांडे और जिला संक्रामक रोग पदाधिकारी डॉक्टर सुभाष चंद्र प्रसाद ने बताया कि प्रदेश में आश्चर्यजनक रूप से चारों स्ट्रेन सक्रिय हैं, लेकिन सर्वाधिक मरीज डेन टू व डेन थ्री स्ट्रेन से बीमार हो रहे हैं। 35 नमूनों की जेनेटिक सीक्वेंसिंग में 11 डेन टू व 9 में डेन थ्री की पुष्टि हुई है। तीन रोगी दो दो स्ट्रेन से पीड़ित मिले। डेन टू स्ट्रेन सबसे अधिक खतरनाक माना जाता है। जो लोग 18 माह के अंदर दूसरी बार डेंगू की चपेट में आए हैं, उनमें घातक लक्षण उभरने की आशंका ज्यादा होती है। इसका कारण शरीर में पहले से मौजूद एंटीबॉडी से टकराव के कारण बड़ी परेशानी है। नालंदा मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल एनएमसीएच में मेडिसिन डेन टू या अन्य स्ट्रेन में तेज बुखार, जोड़ों, सिर व आंखों के पीछे दर्द, खुजली जैसे लक्षण ही होते हैं। पिचासी प्रतिशत मरीज घर में स्वस्थ हो रहे हैं। शेष पंद्रह प्रतिशत से अधिकतर बुखार उतरने या चार से पाँच दिन बाद शॉक सिंड्रोम के लक्षण यानी बीपी नहीं मिलने या सांस में परेशानी की शिकायत लेकर पहुँच रहे हैं। इसके अलावा लीकेज सिंड्रोम यानी रक्त धमनियों से प्लाज्मा लीक होकर लिवर छाती में पानी भरने की समस्या लेकर आ रहे हैं। इस बार अंदरूनी अंगों में रक्त स्राव यानी हेमरेजिक डेंगू के मरीज कम आ रहे हैं।